TakuliAutotalks की एक और नई वीडियो में दोस्तों आप सभी लोगों का फिर से स्वागत है। तो दोस्तों अभी आप देख रहे हैं Tata Magic. Magic को दोस्तों शायद ही कोई ऐसा लोग हो जो कि जो है ना जानता हो। ये एक ऐसी गाड़ी है जो कि गांव के लोगों को शहर तक, शहर के लोगों को गांव तक, इस तरीके से जो है ये लाती ले जाती जोड़ती हुई जो है देखी गई है और बहुत ही जो है पहले से जो है लोग इसे यूज़ करते हैं। तो पहले तो ये सिर्फ और सिर्फ डीजल इंजन ऑप्शन में ही आती थी, जिसमें कि क्या है यूरिया भी आपको डलवाना पड़ता था, बी एस सिक्स जो इंजन था। लेकिन अब कंपनी ने क्या किया है, यहाँ पे ये पेट्रोल इंजन का भी ऑप्शन जो है मैजिक में दे दिया है। तो एक अच्छी चीज़ जो कि चाहते हैं डीजल इंजन अब ना लेना, पेट्रोल की ओर जाना, तो ये जो है ये ले सकते हैं। अब पेट्रोल ऑप्शन में क्या क्या पावर, क्या क्या टॉर्क और इसकी क्या प्राइस रहती है, फटाफट से बात करेंगे, अंदर बैठ के भी बताएंगे कितना कंफर्ट रहता है इसमें। तो ये आपके सामने वाइट कलर में है पूरा, ये इसका वैसे हार्ड टॉप वाला भी आता है जिसमें कि आपको ये कैनोपी वाला नहीं मिलेगी, तो वो भी आपने देखा होगा, बहुत ही widely as a school van के रूप में भी जो है वो यूज़ होता है और अलग से भी आता है वो कंपनी की ओर से येलो कलर में। तो फिलहाल तो आप ये देख रहे हैं इसका सबसे नीचे वाला वेरिएंट मैजिक का, और इसकी जो एक शोरूम ना स्टार्ट हो रही है अप्रॉक्स साढ़े पाँच लाख रुपए से, पेट्रोल वाले की मैं बात कर रहा हूँ, और जाते जाते ऑन रोड ये छः लाख साढ़े हज़ार के आसपास चले जा रहा है। बाकी आप एग्जैक्ट प्राइस क्या पता जो है करना चाहते हैं, क्या फाइनेंस स्कीम है जो भी है, उत्तराखंड से हैं तो आप अमित ऑटो में जो है यहाँ पर आ सकते हैं, रुद्रपुर, हल्द्वानी, जहाँ से भी आपको जो है लेना हो, पूरा उत्तराखंड कुमाऊँ जो है अमित ऑटो से जो है पूरा कह सकते हैं यहाँ से चलता है, तो यहाँ से आप पता कर सकते हैं, नंबर आपको देखने को मिल जाएंगे। तो फटाफट से बात करें, सबसे पहले तो यहाँ पे डिज़ाइन डायमेंशन की बात करूँ तो इसकी जो ओवरऑल डायमेंशन रहती है, डायमेंशन में कुछ भी चेंज नहीं रहने वाला, जो पहले डायमेंशन आती थी वही जो इसकी डायमेंशन रहेगी। सैंतीस सौ नब्बे एम एम की ओवरऑल लेंथ, और विड्थ की बात करी जाए तो इसकी जो विड्थ है वही आपको पंद्रह सौ एम एम के आसपास इसकी विड्थ मिलती है। और हाइट की बात करें तो हाइट जो इसकी रहती है अट्ठारह सौ नब्बे एम एम की। तो डायमेंशन कुछ भी चेंज नहीं है, बस इसमें जो है इंजन जो है पेट्रोल वाला दे दिया गया है। अब जैसे ही आप जो है फ्रंट सेक्शन की ओर आते हैं तो फ्रंट में देखते हैं तो फ्रंट में कुछ ऐसा प्रोफाइल है फ्रंट का। यहाँ पे दो दो वाइपर्स आपको मिल जाएंगे वॉशर यूनिट के साथ में, इनबिल्ट इसमें रहने वाली है। बड़ी सी विंड स्क्रीन आपको देखने को मिलेगी और साथ ही साथ जो है यहाँ पे रिफ्लेक्टर्स प्रॉपर टेप यूज किया गया है, जिससे कि रात के टाइम में जो रिफ्लेक्शन आए इससे आराम से पता लगेगी कोई गाड़ी आ रही है, यहाँ से इससे पता लग जाता है। मैजिक यहाँ भी लिखा हुआ, मैजिक गोल्ड, गोल्ड की बैजिंग आपको यहाँ मिल जाएंगी। इंडिकेटर्स इसके यहाँ पे रहते हैं हेलोजन में, सिंपल से दिए गए हैं। हेलोजन में ही हेडलैम्प्स दी जाती हैं। नीचे बम्पर ये आपको जो है एज आ फाइबर प्लास्टिक में आपको मिलेगा, बीच में टाटा का लोगो हो गया। ग्रिल प्रॉपर अच्छी खासी हेक्सागोनल शेप में दी गई है। अंदर की जो है रेडिएटर को जो है अच्छे जो है कह सकते हैं फ्लो जो है आराम से पहुंच सके एयर का। और फ्रंट प्रोफाइल को जैसा रहता है जैसा कि आता था वैसा ही है, ऐसा नहीं है कि पूरा डिज़ाइन ही चेंज हो गया हो। बाकी वारबियम्स ऐसे जो है हाथ से ही एडजस्ट, हाथ से ही फोल्ड करने पड़ते हैं।
आप जैसी साइड प्रोफाइल की ओर आते हैं तो साइड प्रोफाइल कुछ ऐसी रहती है, हैंडल कुछ ऐसे रहेंगे इसके, जो कि आप ये देखें नॉर्मल प्लास्टिक में। को ड्राइवर साइड जाने के लिए कुछ इतनी जो है डोर की वाइड ओपनिंग रहती है। साइड इंडिकेटर यहाँ पर आपको मिलेगा। यहाँ पर थोड़ा एयर वेंट के लिए यहाँ पे जो है स्पेस दिया गया है। जैसे ही आप देखेंगे यहाँ पर तो जो टायर प्रोफाइल है वो आपको 145 आर ट्वेल्व की जो है यहाँ पर मिल जाती है। फ्रंट में डिस्क ब्रेक्स रहेंगी, रियर में ड्रम ब्रेक्स रहेंगी। जेके का टायर जो है यहाँ पे यूज किया गया है। और सस्पेंशनों की अगर मैं बात करूँ तो फ्रंट में आपको सेमी इलेक्ट्रिकल लीफ स्प्रिंग यहाँ पर देखने को मिलते हैं, जो कि सबसे अच्छे कारगर जो लोड कैरी करने में है सबसे अच्छे होते हैं ये। और यहाँ से जैसे ही आप साइड में आएंगे तो साइड में आपको साइड फुट स्टेप दिया जाता है। अंदर जो है इसमें बैठेंगे, जो भी सवारियां बैठेंगी वो आराम से अंदर बैठ सकती हैं। रियर में आप देखें, रियर में भी सेमी इलेक्ट्रिकल लीफ स्प्रिंग, वही पट्टेदार कमानी वाले सस्पेंशन यूज किए गए हैं। पीछे आपको जो है टोटल जो लीफ स्प्रिंग है वो आपको जो है टोटल पाँच देखने को मिलती हैं, क्योंकि पीछे थोड़ा लोड ज़्यादा होता है। टायर प्रोफाइल वही है और 26 लीटर की जो है पेट्रोल टैंक की कैपेसिटी आपको इसमें मिल जाती है। अभी इंजन की पावर टॉर्क की भी बात करूंगा अंदर जाके मैं, क्योंकि इसका इंजन जो है ना वही सेम इको की तरह अंदर ही मिलता है। जैसे ही आप पीछे देखेंगे तो पीछे आपको यहाँ पे ये लैंप आपको प्रॉपर मिल जाती हैं, स्टॉप लैंप रेड कलर की और ये ऑरेंज और ये वाइट ऐसे कुछ दिया गया है। पीछे भी प्रॉपर रिफ्लेक्टर्स टेप का यूज किया गया है और रिवर्स पार्किंग सेंसर भी प्रॉपर रियर बम्पर पे माउंटेड मिलेंगे। मैजिक यहाँ पे लिखा हुआ कुछ ऐसा दिखाया जाता है आपको। और जैसे ये ओपन करेंगे तो ये ऐसे ओपन भी हो जाता है। स्पेयर व्हील आप जो है यहाँ से आराम से एक्सेस कर सकते हैं इसका। अब जो है यहाँ से कैनोपी ऑन ओपन करना चाहें, क्योंकि गर्मियों के टाइम में जो है आराम से आप इसे ओपन करके भी चल सकते हैं अगर चलना हो आपको, तो इस तरीके से ये प्रॉपर आपको दे दिया जाता है। अभी फ्रंट सेक्शन की ओर चलते हैं। सबसे पहले तो मैं स्पेस चेक करता हूँ इंटीरियर में जाके। और ये जो है दोस्तों आपको नाइन प्लस वन, मतलब नौ लोग इसमें बैठ के जा सकते हैं, ड्राइवर प्लस वन, टोटल ये टेन उसमें आ जाती है। अब यहाँ से जैसे ही आप जो है इसमें ओपन करते हैं, यहाँ से दोस्तों बैठने के लिए आपको ओपन करना पड़ेगा। ये पूरी यहाँ पर जो है चैनें दी गई हैं, यहाँ से आप इसे जो है यहाँ से फोल्ड करके यहाँ से जो है ऐसे लगा भी सकते हैं। फिलहाल मैं आपको ऐसे ही दिखाता हूँ, यहाँ पे अंदर बैठ के दिखाएंगे फिर आपको प्रॉपर। यहाँ से इसको ऊपर करके आप जो है यहाँ से ओपन कर सकते हैं इस तरीके से। यहाँ से प्रॉपर लॉक अनलॉक का ऑप्शन दिया ही गया है। और यहाँ पे जैसे ही आप बैठते हैं तो अच्छी खासी सीटिंग कैपेसिटी नाइन प्लस वन की रहती है। एक यहाँ पे बैठेगा आराम से, यहाँ पे भी आप आराम से बैठ सकते हैं। चार लोग तो आराम से बैठ पाएंगे, बाकी दो यहाँ और पीछे भी यहाँ पे प्रॉपर दिया गया है बैठने के लिए। तो अब देखो इतना अब आप सोचेंगे कितना कंफर्ट कितना है, तो नॉर्मली जो है एक तरीके से पैसेंजर के बैठने के लिए एक जगह से दूसरे जगह पहुंचने की जो है सबसे पहले कह सकते हैं ना वो रिक्वायरमेंट जो है देखी जाती है कंफर्ट के लिए। तो फिर लोग गाड़ियाँ ही लेते हैं, उतना कंफर्ट जो है यहाँ नहीं मिल पाता। लेकिन हेडरूम की बात करूँ ना, हेडरूम जो है काफ़ी अच्छा जो है यहाँ पर मेरे को देखने को मिला। अगर मैं अपनी बात करूँ, मेरा देखिए हेडरूम अच्छा खासा फाइव एट की हाइट के हिसाब से अच्छा खासा हेडरूम इसमें मिल ही रहा है। बाकी थोड़ा पीछे को जो है कह सकते हैं कंफर्ट थोड़ा इतना ना मिल पाए आपको, लेकिन इन सीटों में अच्छा खासा कंफर्ट मिलेगा। अब थोड़ा कॉमर्शियली वाइडली यूज होती है तो यहाँ पे लोग सीटें भी आराम से जो है इसमें लगवा लेते हैं। तो ऐसा है इसका पूरा इंटीरियर। पैनिक बटन प्रॉपर आपको जो है यहाँ पर कॉमर्शियली यूज़ हो रहा है तो हर जगह आपको जो है देखने को मिलेंगे, चाहे पीछे की बात करूँ चाहे इस तरफ की बात करूँ, हर जगह देखने को मिल रहे हैं यहाँ पे। और यहाँ पे प्रॉपर लाइटें दी गई हैं साइड बाय साइड इस तरीके से, और यहाँ से ऐसे रूफ माउंटेड आपको जो है यहाँ पर ये पकड़ने के लिए प्रॉपर दिए गए हैं। और यहाँ से आप देखें तो थोड़ा सा ही स्पेस है, नी स्पेस की बात करें ठीक ठाक है, अगर मेरी जैसे लगे तो आराम से दो से तीन लोग बैठ सकते हैं यहाँ पर। अब ज़रा फ्रंट सेक्शन की ओर चलेंगे, पूरा डैशबोर्ड का व्यू आप ये देख ही रहे हैं। फ्रंट से फ्रंट में चलते हैं, इंजन की पावर टॉर्क क्या रहता है वो मैं बताता हूँ आपको, इसको बंद करके। तो अब चलें ज़रा इसके फ्रंट इंजन सेक्शन की ओर। इंजन की बात करते हैं यहाँ से, तो यहाँ दोस्तों ये इसके जो डोर हैं ये पूरे हार्ड प्लास्टिक में मिलेंगे। Normally window up and down करने का ऑप्शन यहाँ पे रहता है इसका। और साथ ही साथ सीटें आपको एज थोड़ी वही रैक्सीन वाले आपको जो है फैब्रिक में मिल रही हैं। ये एडजस्टेबल हेडरेस्ट ये आप एडजस्ट कर सकते हैं। और ये ऐसा ये रहता है इसका इंजन, इंजन इसके नीचे आता है। तो इसमें जो है ना आपको जो पेट्रोल इंजन है वो जो एस गोल्ड में आता है पेट्रोल इंजन वही इसमें दिया गया है। पावर आउटपुट की अगर मैं बात करता हूँ तो ये जो इंजन है आपको जो है सिक्स नाइन्टी फोर सीसी का टू सिलेंडर वाला पेट्रोल इंजन मिल रहा है, जो कि पावर आपकी थर्टी बी एच पी की प्रोड्यूस करता है फोर थाउजेंड आर पी एम पे, और फिफ्टी फाइव एन एम का टॉर्क है पच्चीस सौ से तीन हज़ार आर पी एम पे प्रोड्यूस कर देता है। टू लाइन आपको जो है two cylinder in line engine जो है ये देखने को मिलेगा। बाकी अब रहती है माइलेज की बात। अब माइलेज जिस हिसाब से इंजन है और सीटिंग कैपेसिटी नाइन प्लस वन यहाँ पे टोटल टेन है, तो मान के चलिए ये इंजन आराम से आपको हाईवे पे बारह से चौदह के आसपास तो इसे आराम से माइलेज दे देना चाहिए। और ऐसा सीटें आपको यहाँ पर मिलेंगी, ऐसे एडजस्ट कर सकते हैं आप इसे। बाकी यहाँ से आप इंजन वे की ओर यहाँ से आप जा सकते हैं, कूलेंट वूलेंट का यहाँ पे रहता है कुछ। और अब बात करते हैं इसके ज़रा इंटीरियर में बैठ के, चाबी कुछ ऐसी रहेगी सिंपल सी, दो चाबियाँ दी गई हैं। स्टीयरिंग भी आपको नॉर्मली दिया गया है, पावर स्टीयरिंग कुछ नहीं मिलता है इसमें, नॉर्मल मैकेनिकल स्टीयरिंग है ये। यहाँ से आप हेडलाइट की जो बीम है वो अपने अकॉर्डिंग एडजस्ट कर सकते हैं। ये इसका जो है एक्सीलेटर, ये ब्रेक, ये क्लच पेडल आपको देखने को मिल जा रहा है। अब ज़रा इंटीरियर में बैठे तो इंटीरियर ऐसा रहता है। स्टीयरिंग बड़ा सही लगा, थोड़ा बड़ा डाया का है और ये जो है फ्लैट बॉटम है, लेकिन पावर स्टीयरिंग होता तो मज़ा ही आ जाता इस प्राइस पे। बीच में टाटा का लोगो और मीटर कंसोल की बात करूँ, मीटर कंसोल पूरा डिजिटल टाइप का है, जैसा कि एस गोल्ड में आता है ऐसा ही दिया गया है। सेम टू सेम आपका इंट्रा में भी ऐसे मिलता है। ये स्पीडोमीटर डिजिटल में, ये टेम्परेचर का हो गया, ये टाइम का, ये आपको जो है फ्यूल का, बाकी जो लाइटें हैं इसमें सारी जो है जो है ऑयल की, बैटरी की, इंजन मेल फंक्शन लाइट, आपके पेट्रोल की, ये सारी जो है इसमें आपको देखने को मिल जाती है। और 5 वोल्ट 2.4 एम्पियर का एक यूएसबी सॉकेट है, यहाँ से आप कुछ भी चार्ज कर सकते हैं। और इको मोड यहाँ पे प्रॉपर इनेबल हो जाता है, जब गाड़ी गाड़ी खाली हो, हैवी पे चल रही हो, ये आप ऑन कर सकते हैं। माइलेज भी अच्छी खासी आपको मिल जाएगी। अब जैसे आप ऊपर देखें तो ऊपर आपको लैंप दी गई है एक कैबिन वाली, एक सिंपल सा आपको I R V M अंदर, और ये इसका जो है सनवाइज़र एक ही तरफ दिया जाता है यहाँ पे। तो ऐसा रहता है पूरा इंटीरियर से। और ये थोड़ा कुछ डॉक्यूमेंट रखने के लिए सेपरेटली पूरा चाबी लगा के आप इसे ऑन ऑफ कर सकते हैं। और ये रहता है इसका नॉर्मल सा 4 स्पीड का मैनुअल ट्रांसमिशन। रिवर्स से कुछ जो है आपको एंगेज करना पड़ेगा, और बाकी ये 4 स्पीड का ही आपको देखने को मिलता है नॉर्मल सा ट्रांसमिशन। तो ऐसा रहता है पूरा इंटीरियर इसका। और एयर बैग तो कुछ भी नहीं आते हैं इसमें, सिंपल सा ज़्यादातर जो लोग यूज करते हैं, जैसा कि मैंने बताया गांव से लेके जो है शहर तक, शहर से लेके गांव तक जो कनेक्शन रहता है ना, वो जो है यहाँ पर आते आते जो लोग हैं सबसे ज़्यादा इसमें एज आ पैसेंजर के रूप में जाते हैं। तो यही थी दोस्तों आज की वीडियो। Tata Magic, वो भी पेट्रोल वेरिएंट यहाँ पर आ चुका है। तो जो लोग डीजल ना, डीजल में थोड़ी पावर ज़्यादा है, लेकिन थोड़ा कह सकते हैं ना मेंटेनेंस भी ज़्यादा है उसमें, डीपीएफ एक अलग ही यूरिया उसमें डलवाना पड़ता है, तो उससे बचने के लिए लोग इस पेट्रोल को भी जो है ले सकते हैं। आपको इसमें कह सकते हैं ना पावर और जो है टॉर्क थोड़ा सा कम मिलेगा, लेकिन प्राइस कम रखी गई है उससे, एक डेढ़ लाख रुपए थोड़ा कम है। और एग्जैक्ट प्राइस क्या है इसकी वो जो है आप जान सकते हैं, उत्तराखंड में जहाँ भी हैं आप अमित ऑटो से पता कर सकते हैं। और बाकी कैसी लगी वीडियो ज़रूर बताएं। मिलते हैं एक और ऐसी नई वीडियो के साथ में।